नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Vedant Learning Point पे। आज आप सभी के लिए deled second_year के पहले प्रश्न पत्र Sangya_Adhigam_Aur_Balvikas की पहली इकाई अधिगम की अवधारणा एवं प्रक्रिया के अंतर्गत व्यवहार क्या है, इसकी परिभाषाएं क्या रहेंगी और आपकी इसकी विशेषताएं क्या होंगी, इस पे बात करेंगे। पिछले कई सारे प्रश्न मैंने कराए हैं, प्लेलिस्ट बनी है, वहाँ से आप चेक कर लीजिएगा। ये जो व्यवहार है आपका एक नंबर या दो नंबर में पूछा जा सकता है। अगर विस्तृत उत्तरीय में पूछे तो व्यवहार क्या है, इसकी परिभाषाएं क्या हैं और इसकी विशेषताएं क्या हैं, इस तरीके से कुछ भी अगर पूछा जाए तो आप लिखिएगा। बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक रहेगा आप सभी के लिए, हंड्रेड परसेंट आपका ये परीक्षा में आ सकता है। आइए शुरू करते हैं। क्वेश्चन रहेगा क्या, व्यवहार क्या है, what is behaviour. व्यवहार का सामान्य आशय व्यक्ति द्वारा किए जाने वाले उस व्यवहार से है जिसके आधार पर व्यक्ति विभिन्न प्रकार के दायित्व एवं क्रियाओं का निर्वहन करता है। व्यवहार के आधार पर ही उसके व्यक्तित्व के बारे में व्यक्तियों द्वारा विचार किया जाता है। जैसे जिस व्यक्ति का व्यवहार समाजोपयोगी एवं सभी व्यक्तियों के लिए सार्थक सिद्ध होता है तथा जिसकी गतिविधियों का प्रभाव निश्चित एवं प्रभावी रूप में देखा जा सकता है, इसे विद्वानों द्वारा निम्नलिखित रूप से स्पष्ट किया जा सकता है। व्यवहार क्या है ये तो ऊपर हो गया आपका। इसके बाद ये जो परिभाषाएं हैं वो यहाँ पर रहेंगी। व्यवहार की परिभाषाएं क्या हैं देखिए, एक नंबर में Vyohar_Ki_Paribhasha क्या है ये भी आपका पूछा जा सकता है, या फिर हो सकता है कि परिभाषा लिख दी जाए और कहा जाए कि इसे किसने लिखा है, तो ध्यान से आप समझिएगा। डॉक्टर अनीता बरोलिया के अनुसार व्यवहार संबंधी विचार को किसी व्यक्ति, घटना एवं उद्देश्य के संदर्भ में प्रस्तुत किया जा सकता है, जो कि व्यक्ति के सामाजिक दायित्वों का निर्वहन एवं दूसरों से संबंध स्थापित करने की प्रक्रिया के रूप में देखा जा सकता है। यहाँ पर दायित्व हो जाएगा। इसके बाद श्रीमती आर के शर्मा ने कहा है, व्यवहार से आशय उन गतिविधियों एवं क्रियाओं से है जिन्हें व्यक्ति समाज, किसी दूसरे व्यक्ति एवं किसी उद्देश्य के प्रति संपन्न करता है, जो कि उचित एवं अनुचित रूप में हो सकता है। इसके बाद यहाँ पर इसका निष्कर्ष निकाला गया है क्या कि उपरोक्त विवेचन से स्पष्ट है कि व्यवहार मानवीय क्रियाओं एवं गतिविधियों का वह समूह है जिन्हें वह अपने सामाजिक संबंध, दैहिक संबंध, राजनीतिक संबंध, शैक्षिक संबंध एवं भौतिक संबंधों के आध्यात्मिक एवं भौतिक जगत से होता है। इसके बाद हैं व्यवहार की विशेषताएं, करेक्टरिस्टिक्स ऑफ बिहेवियर। व्यवहार संबंधी अवधारणाओं का विश्लेषण करने में निम्नलिखित विशेषताएं दृष्टिगोचर होती हैं। देखिए क्या क्या विशेषताएं हैं। व्यवहार संबंधित व्यक्ति द्वारा संपन्न किए जाने वाली विभिन्न प्रकार की क्रियाओं एवं गतिविधियों से होता है। व्यवहार को उसके स्वरूप, आवश्यकता एवं मान्यताओं के आधार पर उचित एवं अनुचित व्यवहार के रूप में जाना जाता है। व्यवहारों में व्यक्तिगत भिन्नताएं पाई जाती हैं जो कि व्यक्ति की शारीरिक और मानसिक भिन्नताओं के कारण होती हैं, जैसे मंदबुद्धि, प्रतिभाशाली, अपराधी एवं सामान्य बालकों के व्यवहार में भिन्नता पाई जाती है। हर इंसान के अंदर अलग-अलग बुद्धि होती है, अलग तरीके से उनका दिमाग काम करता है, मानसिक भिन्नताएं उनमें होती हैं, शारीरिक भिन्नताएं होती हैं, जो शारीरिक बनावट होती है उसे शारीरिक भिन्नता कह सकते हैं। ये सब अलग-अलग होती हैं। हर किसी की शारीरिक या मानसिक जो भिन्नता रहती है एक जैसी नहीं रहती, सब अलग-अलग होती हैं। विभिन्न प्रकार की असक्षमताएं भी बालकों के व्यवहार को भिन्न बनाती हैं, जैसे श्रवण क्षीणता, यहाँ पे ये वाला क्ष रहेगा, यहाँ पर कर लीजिएगा, दृष्टि क्षीणता एवं बाधित वाले बालकों, यहाँ पर थोड़ा मिसप्रिंट हो गया है, बालकों रहेगा, के व्यवहार में पर्याप्त विभिन्नता पाई जाती है। व्यवहार का संबंध विभिन्न प्रकार की कुशलताओं से होता है जिन्हें व्यक्ति अपनी व्यवहारिक योग्यताओं के माध्यम से प्रदर्शित करता है, जैसे व्यवहार संबंधी कुशलता एवं शैक्षिक व्यवहार संबंधी शिक्षक की कुशलता आदि। अगला है व्यवहार का स्वरूप विभिन्न प्रकार की घटनाओं एवं परिणामों के आधार पर निश्चित होता है। जैसे एक व्यक्ति आदमखोर भेड़ियों को मारता है तो उसके उचित व्यवहार की प्रशंसा की जाती है। इसके विपरीत वह एक सामान्य कुत्ते की हत्या कर देता है तो उसके व्यवहार को क्रूरतापूर्ण व्यवहार की संज्ञा दी जाती है। इसी के साथ ही आपकी व्यवहार की परिभाषाएं, व्यवहार क्या होता है और व्यवहार की विशेषताएं क्या होती हैं का टॉपिक आपका पूरा हुआ है।
यदि आपके समझ में सब कुछ आ गया हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और पोस्ट को लाइक करें, कमेंट करके बताएं कि आपको टॉपिक कैसा लगा। इसके अलावा आप कौन सा टॉपिक पढ़ना चाहते हैं कमेंट में बताइएगा, आपको बताया जाएगा। आप सभी का धन्यवाद। आप सभी का दिन शुभ हो।